पूरे देश में करोना एक बार फिर से अपने पैर पसार रहा है करोना की बढ़ते मामले को देखते हुए हाईवे दिल्ली के बाद आज नॉयडा में भी नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है जिससे अच्छे से पालन करवाने के लिए नॉयडा पुलिस ने आज भीडबार वाले इलाकों और मार्किट इलाकों में जागरुपता अभियान चलाया बारी पुलिस बल किये तस्वीरे नॉयडा के सबसे पॉश मार्किट सेक्टर 18 की है और ये भारी पुलिस बल आज नॉयडा में लगे नाइट करफ्यू को लेकर जागरुपता करने पहुँचे है एडिशनल डिसीपी रनविजे सिंग ने बताया कि हम बजारों में आम जनता को नाइट करफ्यू को सफल बनाने के लिए कोरोना प्रोटोकॉल के पालन करने की अपील कर रहे है आज रात दस बजे से पूरे जिले में करफ्यू लागू हो जाएगा ऐसे में अगर कोई भी वैक्ती बाहर गुमता है तो उसके खिलाब कारवाई की जाएगी उसके साथ ही सभी बजारों और भिड़बाड वाले इलाकों में जो लोग कोरोना प्रोटोकॉल का पालन नहीं कर रहे हैं उनका भी चलान काटा जा रहा है नाइट कर्फ्यू के दौरान एशेंचियलसर्विसिज चालू रहेगी इसके साथ ही सभी मेडिकल सर्विसिज भी चालू रहेगी आज लोगों को नाइट कर्फ्यू और उसके नियमों के बारे में जानकारी दी जा रही है इसका सामने के लिए हम सब लोगे क्यार होना पड़ेगा और उसकी कर्फ्यू लगाया गया है और यह अगरी मादेश तक चलेगा इसके अनुशार कोई हिवेक्ती राती दस वजे के पाद सब्सक्राइब को नहीं दिखना चाहिए अगर कोई गुंता हुआ दिखता है इसमें केवाल जो इसेंसल सर्विसेज के लोग हैं वही एक्जम्टेट रहेंगे और उनके साथ प्रोपर उनका भी होना चाहिए इसके यहां पर सारी कुलिस सिवासा अपने चेत्र में पुविड का जो जारी रहेगा पर पस ही है कि हम लोग ने कि सबी लोग खुब सुरच्छित हैं और बाकी हमारा पुरा का पुरा हमारी नोडा वासी तॉप्स्टोरी ब्यूरो के लिए नाइडा से नितिन चौधरी की रिपोर्ट